नमस्कार प्रडाम अभीनंदन स्वागत दोस्तों आपकी सखी हाजिर है दिल के उपन स्टेज में और आज लेकर आई हूँ आपके फरमाईशियेत तो दोस्तों तयार हो जाईए टीवी स्क्रीन के आगे बैठ जाईए सारे काम छोड़ कर किचन से आ जाईए ड्राइंग अब आपके गीतों का दौर शुरू है और जैसे कि आज फरमाईशी दिन है आपका और दोस्तों अभी जैसे कल भी फरमाईश हुई थी परसों भी हुई थी तो आज हम जो गीत प्रस्तुत कर रहे हैं आप सभी के लिए फरमाईश है पुनम जी की और जो गीत है गीत के बो कि जब परदेशी से अखियां मिलाते हैं तो बहुत महेंगा पड़ जाता है पता नहीं वो लोटकर कब आएगा और जब तक आएगा कहीं ऐसा ना हो कि जवाने से बुढ़ाद में परवेश कर जाए और फिर एक शेर हो जाता है बार-बार यही शेरकानों में सुनाई देता ह कि छुट गया उसका हाथ मेरे हाथ से बरसों पहले एहसास बचा है उंगलियों में अभी तक कहीं यह ना कहना पड़े इसलिए परदेशी उसे जरा सोस समझके अखिया मिलाना दोस्तों आपने गित सुना और जब-जब फूल कि ले फिल्म से था और जब-जब फूल कि ले फिल्म से ये गित था और पसंद थी पूनम जे की और आप इस कड़ी में जो अगला गित सुनने वाले हैं वो राजेश USA से राजेश जी की पसंद है और फिल्म है दिल एक मंदिर लेकिन रात के ठहरने की बात हो रही है तो इस गित से पहले एक शेर अर्स करती हूं कि रात तो वक्त की पाबंद है ड़ल जाएगी देखना ये है कि चरागों का सफर कितना है आवाज दे के हमें तुम बुला लो तो भही हम तो आप सभी को बुलाना चाहते हैं अपने इंडिया में और कभी ने कभी तो आपको बुलाएंगे आवाज दे कर दोस्तों ये तो थे आप जो रहा हम लेकर आए हैं, आपके लिए कुछ खास गीत, मुझे उमीद है कि जैसे आपकी पसंद के गीत सबको पसंद आए होंगे, आपके फरमाईशी, ठीक वैसे ही जो गीत मैं चुन कर लाई हूँ आपके लिए, उमीद है आप सभी को वो भी पसंद आएंगे, इस कड़ी में अगला गीत सुनने से पहले एक बात कहना चाहती हूँ कि एक शेर अर्ज करती हूँ उस गीत के लिए कि खामोशियां कभी बेवज़े नहीं होती, कुछ दर्द आवाज छीन लिया करते हैं, तभी तो पलके रहती हैं भीगी भीगी सी, तो दोस्तों पलके दूर होगी लेकिन छोड़ो इस वज़य को, चलते हैं थोड़ा सा थुमरी की तरफ, तुरह नृत्य की तरफ, जहां पर आप देखेंगे कि किस तरह से पायल के घुंगरू बोल रहे हैं, बड़ी कमाल की पायल है उसकी, बड़ी कमाल की पायल है उसकी, पैरों में वो पहन दी है और घुंगरू दिल में बचते हैं, बड़ी कमाल की पायल है उसकी, तो दोस्तों हुसनवाल ने जब मुस्कुरा के शर्मा के अपना दुपट्टा ठीक करते हैं, तो फिर बात ही कुछ और होती है, और भाई हमने भी अपना दुपट्टा संभाल लिया है, क्योंकि ह हमारा भी जाने का वक्त हो गया है, अगले हफ्ते फिर आना है लोटकर, किसी भी इन्फो के लिए आप हमें इन्फो करें, info at justbroadcasting.com पर, अपना प्यार देते रहें, अपना दुलार देते रहें, अपनी इमेल भेजते रहें, और बताईए कि आपको दिन बदिन दिल के open stage क कैसा लग रहा है, और दोस्तों आपनी सकी को जाने दीजिए, क्योंकि लेकिन जाते समय वाइदे के साथ जा रहे हूं कि मुझसे वाइदा कीजिए, अपना ख्याल रखेंगे, मस्त रहेंगे, स्वस्त रहेंगे, व्यस्त भी रहेंगे, प्रणाम.